अपनी powerpoint file को, ppt file को whatsapp पर कैसे भेजें, आइए जानते हैं। सबसे पहले आप अपने powerpoint की एप्लीकेशन खोल लें और देखिए ये रही मेरी डॉक्यूमेंट, ये फाइल है, इसे मुझे भेजना है whatsapp पर। तो सबसे पहले यहाँ पर ऊपर फाइल पे क्लिक करें, सेव एज पे क्लिक करें, ब्राउज पे जाएं एंड यहाँ पर आप कोई भी ड्राइव चुन लें या फोल्डर चुन लें। तो मैं एफ ड्राइव में इसे सेव करना चाहता हूँ तो मैं एफ ड्राइव पे क्लिक करूँगा एंड सेव पे क्लिक कर दूंगा, यस कर दें तो ये फाइल सेव हो गई है। अब आप किसी भी ब्राउज़र में चले जाएं, जैसे कि क्रोम ब्राउज़र। यहाँ पर आप, अ, सर्च के ऑप्शन पे आए, लिखें whatsapp web, इस तरीके से सर्च करें whatsapp web, तो आपको whatsapp web की वेबसाइट दिख जाएगी। क्लिक करें। अब आपको अपने फ़ोन को ले लेना है, फ़ोन में आ जाएं, फ़ोन में आए और whatsapp पे क्लिक करें, थ्री डॉट पे यहाँ पर ऊपर जाएं, लिंक डिवाइस पे क्लिक करें एंड लिंक डिवाइस पे क्लिक करें। पासवर्ड मांगेगा तो डाल दें और क्यूआर कोड आपको स्कैन करना है, ये वाला। जैसे ही आप स्कैन करेंगे तो आपके फ़ोन का whatsapp आपके कंप्यूटर में भी दिखने लग जाएगा। अब आप यहाँ पर किसी भी नंबर पे उस डॉक्यूमेंट को भेज दें तो ये आपके फ़ोन में भी आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं ये नंबर सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है, ये वाला, तो ये यहाँ पर आ गया है। अब हम प्लस पे क्लिक करें, डॉक्यूमेंट पे क्लिक करें, हमारा powerpoint का डॉक्यूमेंट ये रहा, हमने एफ ड्राइव में सेव किया था, आपने जहाँ सेव किया था आप ढूंढ लें। क्लिक करें ऐसा और ओपन कर दें। इस तरीके से आएगा, यहाँ से सेंड कर दें एंड ये यहाँ से सेंड हो रहा है एंड ये आपके फ़ोन में भी आ जाएगा। अब हो सकता है आपके ये फ़ोन में ओपन ना हो, देखिए हमारे ये फ़ोन में भी आ गया है powerpoint का डॉक्यूमेंट, हो सकता है आपके फ़ोन में ओपन ना हो, तो आपको प्ले स्टोर से powerpoint की एप्लीकेशन अपने फ़ोन में इंस्टॉल करनी है एंड इंस्टॉल करने के बाद आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये ओपन हो जाएगा। यहाँ पर कुछ टाइम लेगा और ये ओपन हो जाएगा, ठीक है।